सो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक बहुत ही हमारा इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक हमारा पादप हार्मोन है। जी हाँ दोस्तों, पादप हार्मोन जो है यह वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आपके horticulture एंड एग्रोनॉमी में, ठीक है, सिलेबस में आपका ये कवर हो जाएगा, ठीक है। और वेरी वेरी मोस्टली इंपॉर्टेंट है क्योंकि आगे जब आप सेमेस्टर में जाओगे, दूसरे तीसरे चौथे में आप जाओगे तो भी आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। तो कहने का तात्पर्य यह है कि एग्जाम के दृष्टि से भी यह महत्वपूर्ण है और आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग भी बहुत ही वेरी इंपॉर्टेंट है और आपके दैनिक भविष्य में भी यह बहुत ही काम आने वाला है पादप हार्मोन, plant hormones. देखिए, हार्मोन्स शब्द सर्वप्रथम संस नामक वैज्ञानिक ने दिया था। किसने दिया? संस नामक वैज्ञानिक ने दिया था, ठीक है। और हार्मोन के फादर किसे बोलते हैं आप लोग कमेंट करके बताना, हार्मोन्स की खोज किसने की थी, ठीक है, पौधों में, किसमें, पौधों में, ठीक है, इस प्रकार से। तो सबसे पहले हम पादप हार्मोन किसे बोलते हैं फ्रेंड्स, इसके बारे में देख लेते हैं, ठीक है। तो पादप हार्मोन देखिए, पौधों की जैविक क्रियाओं के बीच, पौधों की जैविक क्रियाएं, जैविक क्रियाएं क्या क्या हैं, ठीक है, उनके बीच समन्वित स्थापित करने वाले रासायनिक पदार्थ को पादप हार्मोन या फाइटो हार्मोन कहते हैं। देखिए, पादप हार्मोन को फाइटो हार्मोन भी बोलते हैं, ठीक है। ये, ये आप लोग कंफ्यूज मत हो जाइएगा, ठीक है। इस प्रकार से आपके क्या पता फिल इन द ब्लैंक्स दे दिया जाए तो आपको फाइटो हार्मोन से लेकर लिख कर आना है, ठीक है। इसके बाद पौधों की वृद्धि, सॉरी, पौधों के विभिन्न अंगों में, पौधों के विभिन्न अंगों में बहुत लघु मात्रा में पहुंचकर वृद्धि एवं अनेक उपापचयी क्रियाओं को नियंत्रित एवं प्रभावित करते हैं। जी हाँ दोस्तों, जो हमारे ये पादप हार्मोन होते हैं ये पौधों के विभिन्न अंगों में बहुत लघु मात्रा में पहुंचकर, बहुत ही अधिक मात्रा में पहुंचकर वृद्धि एवं अनेक उपचा उपापचयी क्रियाओं को नियंत्रित एवं प्रभावित करते हैं। इनके संश्लेषण का स्थान इनके क्रिया क्षेत्र से दूर होता है एवं ये विसरण द्वारा क्रिया क्षेत्र तक पहुंचते हैं। बहुत से कार्बनिक यौगिक जो पौधों से उत्पन्न नहीं होते हैं, बहुत से कार्बनिक यौगिक जो पौधों से उत्पन्न नहीं होते हैं परंतु पादप हार्मोन की तरह ही कार्य करते हैं। देखिए, बहुत सारे कार्बनिक दो यौगिक ऐसे हैं जो पौधों से उत्पन्न नहीं होते परंतु उन्हें फिर भी पादप हार्मोन बोलते हैं, ठीक है। उन्हें भी वृद्धि नियंत्रक, नियंत्रक पदार्थ कहा जाता है, यानी ग्रोथ रेगुलेटर्स भी कहा जाता है। रासायनिक संगठन तथा कार्यविधि के आधार पर हार्मोन्स को निम्नलिखित वर्गों में बांटा गया है। तो अब देखिए कौन-कौन से वर्ग है, तो इसमें देख लीजिए, सबसे पहले आपका वर्ग आता है ऑक्सिन। क्या आता है? ऑक्सिन। देखिए ऑक्सिन के अंतर्गत कौन-कौन से तत्व आते हैं, जैसे हमारा एन ए ए हो गया, naphthalic acetic acid. Naphthalic acetic acid का प्रयोग सबसे सबसे अधिक जो किया जाता है वो आम में किया जाता है, ठीक है। फूलों के झड़ने में ये रोग मतलब बहुत ही बहुत ही बढ़िया साबित हुआ है, ठीक है। जो झड़ते हैं उसे बहुत ही मतलब बहुत ही कम मात्रा में ये इससे झड़ते हैं, यानी कि जीरो पॉइंट वन परसेंट का इसका घोल मिलाकर इसका प्रयोग किया जाता है, यानी एक ग्राम का प्रयोग ये दस हज़ार लीटर पानी में किया जाता है।
दूसरा आपका आता है I A A, indole acetic acid, ठीक है, इस प्रकार से। इसके बाद आई बी ए हो गया, इंडोल ब्यूटेरिक एसिटिक एसिड, ठीक है, इस प्रकार से जी ए ए हो गया, जिब्रेलिन एसिटिक एसिड हो गया। इस प्रकार से बहुत सारे आते हैं, ठीक है। तो इसके बाद देख लीजिए फ्रेंड्स, इसके बाद जिब्रेलिन्स आता है, ठीक है। जिब्रेलिन्स क्या होता है इसके बारे में पढ़ेंगे। साइटोकाइनिन आता है, एब्सिसिक एसिड आता है। देखिए जो एब्सिसिक एसिड जो होता है यह वृद्धि को रोकता है, यह, यह वृद्धि नियंत्रण हार्मोन है एब्सिसिक एसिड। इसके बारे में अभी आप लोगों को बताऊंगा। एथिलीन आता है जो फलों को पकाने के लिए आमतौर पर प्रयोग करते हैं, ये भी हार्मोन्स का कार्य करता है। इसके बाद फ्लोरेंजिन आता है, क्या आता है? फ्लोरेंजिन, फ्लोरेंजिन ये भी आपका एक हार्मोन ही है, इसके बारे में भी पढ़ेंगे। तो सबसे पहले ऑक्सीजन के बारे में पढ़ लेते हैं। तो ऑक्सीजन क्या होता है? देखिए ऑक्सीजन कार्बनिक यौगिकों का समूह है, कार्बनिक यौगिकों का समूह है जो पौधों में कोशिका विभाजन तथा कोशिका दीर्घन में भाग लेता है। यह कार्बनिक यौगिकों का समूह है जो पौधों में कोशिका विभाजन तथा कोशिका दीर्घन में भाग लेता है। Indole acetic acid, indole acetic एवं एवं नेप्थलिक एसिटिक एसिड यानी एन ए ए इसके प्रमुख उदाहरण है, ठीक है। तने में जिस ओर ऑक्सीजन की अधिकता होती है उस ओर वृद्धि अधिक होती है, यानी कहने का तात्पर्य है यदि पत्तियों में ऑक्सीजन की मात्रा अधिक होगी तो पत्तियों में जो ग्रोथ होगी वो सबसे अधिक होगी, पत्तियां बड़ी-बड़ी होंगी, ठीक है, उस वो बहुत ही ज़्यादा से पूर्ण विकसित होंगी, ठीक है, इस प्रकार से। नेक्स्ट आपका आता है जड़ में इसकी अधिकता वृद्धि को कम करती है, यानी कि यदि जड़ में ये इसमें ये अधिक पाए जाएंगे, यानी कि एन ए ए या फिर कोई और, ठीक है, तो ये जड़ों की वृद्धि को कम कर देते हैं, ठीक है, इस प्रकार से। कार्य देख लेते हैं तो ऑक्सीजन कोशिका दीर्घन का स्तंभ या तने में, तने की वृद्धि में सहायक होते हैं। देखिए दूसरा, ये जड़ की वृद्धि को नियंत्रित करते हैं। ये क्या करते हैं? जड़ की वृद्धि को नियंत्रित करते हैं। ये बीज रहित फलों के उत्पादन में सहायक होते हैं, बीज रहित फलों के उत्पादन में सहायक होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका आता है पत्तियों की झड़ने तथा फूलों के गिरने पर ऑक्सीजन का नियंत्रण होता है। इसके बाद ई नंबर पर गेहूं एवं मक्का के खेतों में ऑक्सीजन खरपतवार नाशक का कार्य करता है। वेरी वेरी मोस्टली इंपॉर्टेंट है, गेहूं एवं मक्का के खेतों में ऑक्सीजन खरपतवार नाशक का काम करता है। और ये जो डी वाला ऑप्शन है बहुत ही वेरी इंपॉर्टेंट है, पत्तियों के झड़ने तथा फलों के गिरने पर ऑक्सीजन का नियंत्रण होता है, ठीक है। ऑक्सीजन का प्रयोग कर देने से जो मतलब जो झड़ते हैं, जो पत्तियां झड़ते हैं या फिर जो फूल झड़ते हैं वो उसकी मात्रा बहुत ही कम मात्रा में हो जाती है, यानी कि उसका नियंत्रण हो जाता है, बहुत ही मतलब कम झड़ते हैं। नेक्स्ट आपका आता है, ठीक है, नेक्स्ट आपका क्या आता है इसमें देख लीजिए।
आपका नेक्स्ट आता है दूसरे नंबर पर जिब्रेलिन। तो जिब्रेलिन एक जटिल कार्बनिक यौगिक है। क्या है? एक जटिल कार्बनिक यौगिक है। जबकि जो ऑक्सिन हमारा था, ऑक्सिन क्या था? तो देखिए जो हमारा ऑक्सिन था पौधों की जीवाओ, सॉरी, इसमें जो हमारा ऑक्सिन था कार्बनिक, सॉरी, का, कार्बन यौगिकों का समूह था जो पौधों में कोशिका विभाजन तथा कोशिका दीर्घन में भाग लेता था। लेकिन जो हमारा ऑक्सिन है वो एक जटिल कार्बनिक यौगिक है। उदाहरण के लिए एब्सिसिक एसिड, ठीक है, जो हमारा एब्सिसिक एसिड जो होता है, सॉरी जिब्रेलिक एसिड हो रहा है हमारा, ये हमारा इसका प्रमुख उदाहरण है। इसका कार्य देख लेते हैं, इसका वर्क क्या है, ठीक है। इसके बाद इसका लाभ भी बताएंगे आप लोगों को, एडवांटेज भी बताएंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए जिब्रेलिन कोशिका विभाजन तथा कोशिका दीर्घन, दीर्घन को, दीर्घन द्वारा तने को, तने की वृद्धि को वृद्धि करता है, ठीक है, जिसके कारण पौधे बृहत आकार के होते हैं, ठीक है, यानी पौधे जो होते हैं उनका आकार जो होता है वो साइज में बहुत बड़ा होता है। दूसरे नंबर पर जिब्रेलिन हार्मोन का प्रयोग करके बीज रहित फलों का उत्पादन किया जाता है। बीज रहित फलों का यदि उत्पादन करना आप लोगों को, यानी कि बिना निषेचन के प्राप्त करने वाले फलों को अनिषेक फल बोलते हैं। उसी प्रकार से हमारे जो होते हैं अनिषेक फल वो बीज रहित होते हैं, परंतु ऐसे नहीं होते हैं कि मतलब आमतौर पर बिना निषेचन के कोई भी फल प्राप्त नहीं होते प्रकृति में, ये आप लोग ध्यान दीजिएगा। लेकिन जो बीज रहित फलों का उत्पादन होता है, ठीक है, वो जिब्रेलिन हार्मोन के प्रयोग से ही होता है। नेक्स्ट आपका आता है सी नंबर पर आपका आता है जिब्रेलिन हार्मोन बीजों के अंकुरण में भाग लेते हैं। किसमें भाग लेते हैं? बीजों के अंकुरण में भाग लेते हैं। बीजों की सुसुप्तावस्था को ये मतलब क्या करते हैं, कम कर देते हैं, ठीक है, बीजों की सुसुप्तावस्था को तोड़ देते हैं। इससे अंकुरण हमारा प्रेरित होता है, अंकुरण में वृद्धि हो जाती है। नेक्स्ट आपका आता है साइटोकाइनिन। तो साइटोकाइनिन क्या होता है दोस्तों? तो सबसे पहले देख लीजिए साइटोकाइनिन। जो साइट साइटोकाइनिन हमारा वह है, हमारा क्षारीय प्रकृति का हार्मोन है। क्या है? क्षारीय प्रकृति का हार्मोन है। काइनिन एक संश्लेषित साइटोकाइनिन है। देखिए जो काइनिन हमारा होता है, काइनिन का नाम आपने सुना होगा आपने, ठीक है। काइनिन का प्रयोग कर दिया जाता है जब पौधों में जब आवश्यक वृद्धि करना हो तो, ठीक है, तो काइनिन का प्रयोग कर देते हैं। लेकिन वो जो हमारा होता है वो साइटोकाइनिन का काइनिन का एक संश्लेषित रूप होता है। साइटोकाइनिन का संश्लेषण जड़ों के अग्र सिरों पर होता है, जहां कोशिका विभाजन सेल डिवीजन होता है। कार्य देख लीजिए, साइटोकाइनिन कोशिका विभाजन के लिए एक आवश्यक हार्मोन है। यह ऊतकों एवं कोशिकाओं का विभेदन का कार्य करता है। साइटोकाइनिन पार्श्व कलिकाओं की वृद्धि को प्रारंभ करता है। नेक्स्ट आपका आता है एब्सिसिक एसिड। तो ये जो हमारा होता है यह वृद्धि रोधी, एक वृद्धि रोधी यानी वृद्धि नियंत्रण हार्मोन होता है जो वृद्धि को कम कर देता है, नियंत्रित कर देता है, अर्थात ये पौधों की वृद्धि को रोकता है। कार्य देख लीजिए, एब्सिसिक एसिड पौधों की वृद्धि को रोकता है। दूसरा ये वाष्पोत्सर्जन क्रिया को नियंत्रित करता है, यानी रंध्रों को बंद कर देता है या बीजों तथा कलिकाओं की सुषुप्तावस्था में लाता है, ठीक है। डी ऑप्शन आपका आता है, यह पत्तियों के झड़ने की क्रिया को नियंत्रित करता है। यदि पत्तियां झड़ रही है और इसकी वृद्धि को रोकना है तो क्या करेंगे, एब्सिसिक अम्ल का प्रयोग कर देंगे, ठीक है, इस प्रकार से। नेक्स्ट आपका आता है जो वेरी मोस्टली इंपॉर्टेंट है, एथिलीन। एथिलीन का आपने नाम सुना ही होगा, एथिलीन कैसे बोलते हैं। तो एथिलीन जो होता है आमतौर पर एथिलीन को हम फलों के पकाने के रूप में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में प्रयोग करते हैं। तो वही देख लीजिए, ध्यान दीजिए, एथिलीन गैसीय रूप में पौधों में पाया जाता है, ठीक है। और इसके द्वारा पौधों की लंबाई में वृद्धि होती है, पौधों की लंबाई में वृद्धि होती है, परंतु पौधों की लंबाई में वृद्धि में, ठीक है, रोग हो जाते हैं ऐसे, ठीक है, इस प्रकार से। इस हार्मोन का निर्माण पौधों के प्रत्येक भाग में होता है, प्रत्येक भाग में, जैसे पत्तियां हमारी हो गई, पत्तियों में भी होता है, ठीक है, जड़ों में भी होता है, ठीक है, तनों में भी होता है, ठीक है, इस प्रकार से, यानी कि यह पौधों के सभी भागों में होता है। इसके कार्य देख लीजिए, एथिलीन के द्वारा पौधों की चौड़ाई में वृद्धि होती है। यह पौधों की पत्तियां एवं फलों के झड़ने की क्रिया को नियंत्रित करता है। नेक्स्ट आपका आता है पौधों के विभिन्न पौधों के विभिन्न भागों की सुषुप्तावस्था को कम कर इसे अंकुरित के लिए प्रेरित करता है, ठीक है। नेक्स्ट आपका आता है एथिलीन हार्मोन्स, ठीक है, हार्मोन्स फलों के पकने में मुख्य भूमिका निभाता है। नेक्स्ट आपका आता है फ्लोरेंजिन। तो फ्लोरेंजिन जो होता है फूलों के उत्पादन में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। फ्लोरेंजिन का संश्लेषण पत्तियों में होता है, ये आमतौर पर पत्तियों में पाया जाता है, पत्तियों में इसका निर्माण होता है, परंतु ये फूलों के खिलने में मदद करता है। किसमें करता है? फूलों के खिलने में मदद करते हैं, इसलिए इसका नाम फ्लोरेंजिन रख उठा है, ठीक है, इस प्रकार से। तो इस प्रकार से इसे हम फूल खिलाने वाले हार्मोन भी बोलते हैं। इसका कार्य देख लीजिए, इस हार्मोन के द्वारा फूलों को खिलना नियंत्रित होता है। सो दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।